कल आप लोगों ने पढ़ा था क्या गुडविल के बारे में, गुडविल की अकाउंटिंग एंट्रीज देखा था और गुडविल कैसे कैलकुलेट किया था उसके लिए चार मेथड भी देखे थे, average profit, super profit, capitalisation और एन्युटी। अब हम उससे आगे बढ़ते हैं कि जब नया पार्टनर आता है, हमने अब तक क्या देखा कि न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हो जाता है पार्टनर्स के बीच में, ओल्ड पार्टनर सेक्रीफाइस करते हैं तो उसका सेक्रीफाइस रेशियो भी अपने को देखना होता है। फिर हमने देखा कि अगर नया पार्टनर गुडविल के लिए पैसा लेकर आता है तो उस गुडविल का एडजस्टमेंट कैसे किया जाता है, ओल्ड पार्टनर्स मानसी किस रेशियो में शेयर करते हैं, सेक्रीफाइस रेशियो में गुडविल का हिस्सा उनको मिल जाता है। आर्यन ने ओल्ड बोला क्या? अच्छा, कुछ बोला ही नहीं क्या, पता नहीं मन में ऐसा लगा मेरे को। हाँ, revaluation of assets and liabilities. वैसे ही क्या किया जाएगा, अब नया पार्टनर आएगा ना तो ओल्ड पार्टनर्स क्या करेंगे, अपनी एसेट्स और लाइबिलिटीज को रिवेल करेंगे, क्योंकि अब तक इतने सालों से वो जब वो पार्टनरशिप फर्म में है तो उनकी एसेट्स और लाइबिलिटीज में हो सकता है क्या बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू में थोड़ा सा फर्क आ जाए। तो अगर कोई भी प्रॉफिट लॉस होता है उसकी वजह से, किसकी वजह से, एसेट्स और लाइबिलिटीज की वैल्यू में चेंज की वजह से, तो जो भी प्रॉफिट लॉस होगा वो किसके लिए होगा, वो ओल्ड पार्टनर्स के लिए, ओल्ड पार्टनर्स के लिए होगा, उसमें न्यू पार्टनर कोई शेयरिंग नहीं करेगा, ना प्रॉफिट में और ना ही लॉस में। इसलिए क्या किया जाता है, जब नया पार्टनर आता है तो रिवैल्यूएशन करके एसेट्स और लाइबिलिटीज को मार्केट वैल्यू पे वैल्यू करके, मार्केट पे जो प्राइस है उस पर वैल्यू करके जो भी रिवैल्यूएशन प्रॉफिट आएगा या लॉस आएगा उसे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, क्योंकि वो उनका अब तक का प्रॉफिट है, तो उनके अब तक जो भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था उसी में वो क्या हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो सब आप लोग पढ़ चुके हो। अब इसके अंदर यही सब चीज़ें लिखी हुई है कि नया पार्टनर जब एडमिट किया जाता है तो एसेट्स और लाइबिलिटीज को रिवेल किया जाता है, ठीक है ना, ओके। ताकि क्यों, क्योंकि नया पार्टनर्स किसी भी तरह के लॉस को सफर नहीं करना चाहता और पुराने पार्टनर्स को प्रॉफिट में हिस्सा देना नहीं चाहेंगे। ओके, नाउ इसलिए सारा का सारा प्रॉफिट और लॉस जो भी रिवैल्यूएशन से हुआ है वो ओल्ड पार्टनर्स में उनके ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और इसके लिए हम कौन सा अकाउंट बनाते हैं, रिवैल्यूएशन अकाउंट, जिसे कभी-कभी P and L adjustment account भी बोला जाता है। रिवैल्यूएशन अकाउंट और P and L adjustment account. Okay, now format क्या रहेगा रिवैल्यूएशन अकाउंट का? रिवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट क्या रहने वाला है? किसी भी तरह का, सुनिए, एसेट की वैल्यू बढ़ता है, एसेट का वैल्यू अगर बढ़ता है तो क्या होएगा, एंट्री क्या होता है सर, एसेट का नेचर होता है डेबिट, तो एसेट बढ़ेगा तो asset account debit to revaluation account.
अगर एसेट का वैल्यू बढ़े तो, है ना, अगर बढ़े तो ओके। और अगर एसेट का वैल्यू कम हो जाए तो revaluation account debit to asset, क्योंकि एसेट का वैल्यू कम होने का मतलब उसको क्रेडिट करना पड़ेगा। ओके, टू एसेट अकाउंट, ठीक है जी, कम होने पर। अच्छा, ऐसे ही कभी लाइबिलिटी बढ़ जाए तो revaluation account debit to liability account, क्योंकि लाइबिलिटी का नेचर क्या होता है, क्रेडिट होता है, और अगर बढ़ेगी तो और क्रेडिट हो जाएगा, तो revaluation account debit to liability. अच्छा, लाइबिलिटी कम हो रही हो तो liabilities account debit to revaluation account, revaluation account, okay. Profit credit की तरफ और लॉस डेबिट की तरफ। हाँ जी, अब क्या होगा? अच्छा, कोई नई एसेट, ऐसी एसेट जनरेट हो गई जो पहले थी नहीं, पहले बुक्स में रिकॉर्ड नहीं थी और अब आप उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो क्या होगा एंट्री? नहीं,
एसेट अकाउंट डेबिट।
तो होगा एसेट टू रिवैल्यूएशन। पहले वो बुक में नहीं थी एसेट, वो एसेट अपनी बुक्स में नहीं थी, अब उसको एसेट को अपनी बुक्स में लाना चाहते हो तो एसेट का नेचर तो डेबिट होता है ना, तो एंट्री क्या करोगे? कोई भी नई एसेट आएगी तो asset account debit to revaluation, पे तो अपन ने कुछ किया नहीं तो रिवैल्यूएशन। अच्छा, नहीं कोई लाइबिलिटी आ गई तो लाइबिलिटी बढ़ गई ना, तो क्रेडिट कर देंगे, revaluation account debit to liability. Clear है? तो अनरिकॉर्डेड एसेट्स और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज को भी रिकॉर्ड किया जाएगा, तो सेम वैसे ही ट्रीटमेंट करना कि एसेट का वैल्यू बढ़ गया और लाइबिलिटी का वैल्यू बढ़ गया। डम्बो, हाँ हाँ, टोन से टोन मिला रही है ये, हाँ नहीं मिला रही है <laughs> ठीक है, एसेट का वैल्यू बढ़ गया और लाइबिलिटी का वैल्यू बढ़ गया। ओके, नाउ अब क्या करेंगे? फायदा हुआ तो revaluation account debit to partners capital, कौन से? ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, किस रेशियो में? ओल्ड रेशियो में। ओके आदित्य, चलिए नक्की। और नुकसान हुआ तो रिवर्स, बस इसी को अपन ने क्या कर दिया, अकाउंट में लिख दिया। अगर एसेट बढ़े तो asset account debit to revaluation, asset कम हो तो हाँ revaluation account debit to asset, liability बढ़े तो revaluation account debit to liability, liability कम हो तो liability account debit to revaluation, कोई नई एसेट आ जाए तो asset account debit to revaluation, और कोई नई लाइबिलिटी आ जाए तो revaluation account debit to liability. कभी भी कोई भी अगर फायदे का सौदा हो तो इस तरफ लिखने का, हाँ जी, और कोई नुकसान हो जाए तो इस तरफ लिख देना। और नहीं, मैंने एकदम सही लिखा है, ठीक है ना।
तो गलत लिख दिया आपने।
फिर
अरे वो प्रॉपर।
कभी भी एसेट का वैल्यू बढ़ेगा तो फायदा होगा, लायबिलिटीज कम होगी तो फायदा होगा, ठीक है ना। अनरिकॉर्ड एसेट कोई आएगी तो फायदा होगा। इस तरफ फायदा है तभी तो बैलेंस बचेगा, और वो फायदा इस तरह लिखा है, ये तो बैलेंस है, फायदे इस तरफ नहीं लिखे जा रहे हैं। कोई भी एसेट पे फायदा हो रहा है, लायबिलिटी पे फायदा हो रहा है, क्रेडिट साइड में जा रहा है। और जैसे पी एंड एल में इनकम्स किस तरफ आती है, क्रेडिट साइड में आती है, प्रॉफिट तो वो तो बैलेंस होता है, ठीक है ना। तो रिवैल्यूएशन पे अगर किसी भी तरह का कोई फायदा हो तो इस तरफ, नुकसान हो तो इस तरफ, हाँ। देन रिवैल्यूएशन का जो नेट फायदा है वो ओल्ड पार्टनर्स में ऑब्वियसली बैलेंसिंग फिगर होता है, वो इस तरफ बनेगा। अगर इस चीज से कंफ्यूज होते हो कोई बात नहीं, गायब कर दो इसको। क्लियर है? ओके, रिवैल्यूएशन का डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल किस रेशियो में? ओल्ड रेशियो में। अच्छा, कभी कभी पार्टनर्स क्या चाहते हैं, क्या तुमने कभी ये पढ़ा है?
और एडजस्टमेंट
हाँ जी, डीके गोयल में था क्या ये तुम्हारे ट्वेल्थ में?
हाँ।
ट्वेल्थ में था?
सी एस
अच्छा ठीक है, ओके, हाँ ट्वेल्थ में था। ओके, तो कभी-कभी पार्टनर्स क्या चाहते हैं कि भैया वो एसेट्स और लायबिलिटीज को अभी भी किस पर रखना चाहते हैं?
बुक
हाँ जी, at their existing book value. In that case memorandum revaluation account is prepare instead of revaluation. तो एसेट्स और लायबिलिटीज में चेंज का इफेक्ट तो देंगे, बट एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू में चेंज नहीं करेंगे। वापस सुनना, एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू में जो चेंज हुआ है उसका इफेक्ट तो देंगे, बट एसेट्स और लायबिलिटीज को चेंज वैल्यू पर रिकॉर्ड नहीं करेंगे, शो नहीं करेंगे, उन्हें अभी भी हम पुरानी वाली वैल्यूज पर ही शो करते रहेंगे। ओके, तो कैसे किया जाएगा? हाँ वो बात अलग है कि याद नहीं है। हाँ आप सुनिए, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट कैसे बनेगा? अगर एसेट की वैल्यू बढ़ती है सेम, लायबिलिटीज कम होती है सेम, कोई नई एसेट जनरेट होती है सेम, ठीक है ना, हाँ एसेट कम होती है लायबिलिटी बढ़ जाती है सेम, प्रॉफिट को बस यहाँ पे पार्टनर्स में ना बांट के हम एक बार यहाँ पे क्या लिख देंगे, सिर्फ टू प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन। और ये जो फर्स्ट पार्ट है ये आपकी डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट नहीं होगा, not a part of double entry system. Double entry system का पार्ट नहीं है, मतलब क्या हुआ, इसके रिगार्डिंग कोई एंट्री या कोई पोस्टिंग अकाउंट वगैरह में नहीं होने वाली है, not a part of double entry system. इससे क्या होगा, एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू चेंज नहीं होगी। ये तो सिर्फ अपने का, हम सिर्फ प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए इस तरीके से अकाउंट फॉर्मेट में दिखाते हैं और कुछ नहीं है। तो ये डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट नहीं है, इसके रिगार्डिंग ऐसी कोई एंट्री नहीं हुई है कि asset account debit to memorandum revaluation या memorandum revaluation account debit to asset, क्योंकि मेमोरेंडम क्या होता है, डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट होता ही नहीं, सिर्फ मेमोरेंडम, सिर्फ और सिर्फ किसी चीज को कैलकुलेट करने के लिए। तो इसके थ्रू हम क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, प्रॉफिट और लॉस। हाँ, लेकिन जो इसका सेकेंड पार्ट है ना, वो डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट है। यस, इसके लिए अपने को अब प्रॉफिट हुआ ना, तो पहले उस प्रॉफिट को क्या करने का, ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट देने का, फिर उसी प्रॉफिट को हम क्या कर देंगे, रिवर्स कर देंगे न्यू पार्टनर्स में न्यू रेशियो में। तो एक एंट्री हो गई, प्रॉफिट हुआ तो कौन सी, memorandum revaluation account debit to, मान लीजिए दो पार्टनर थे, टू ए और बी, फिर एक एंट्री हो जाएगी A account, A is capital account debit, B is capital account debit, C is capital account debit to memorandum revaluation. तो मान लीजिए अगर दो पार्टनर हैं तो टू ए और बी, उसके बाद आप क्या कर दोगे, इसी प्रॉफिट को आप क्या कर दोगे, रिवर्स कर दोगे, किसमें, तीनों में, नए पार्टनर्स में, ए बी और सी। ये दो एंट्रीज आपको करनी होंगी, डबल एंट्री का पार्ट भी होंगी ये। और इनकी दो एंट्री की बजाय भी है ना, एक नेट एंट्री पास किया जा सकता है, gaining to sacrificing, gaining to sacrificing. New partner कहाँ से आ गया? हाँ सुनिए, मान लीजिए ये ए और बी हैं, दो पार्टनर्स हैं, किस रेशियो में ये प्रॉफिट शेयरिंग करते हैं, कितना, two ratio one, three is to one, three is to two में कर देते हैं, ठीक है ना, थ्री इज टू टू। हम मेरे मन में यही आ रहा था। ओके, सी को एडमिट किया
टीम है।
एज वन थर्ड, हाँ share as one third partner, ठीक है ना, one third sharing in partner, profit in partner, ठीक है। फिर क्या करेंगे, मुझे भी बोलना था पर माइक बंद है। ओके सलोनी मैं मान गया, तो सब तुम्हारा बोला हुआ लिखा है मैंने। रिवैल्यूएशन पे जो प्रॉफिट हुआ है ना, वो हुआ है मान लीजिए एक लाख पचास हजार का। पहले तो अपन एक बार नया रेशियो कैलकुलेट कर लेते हैं, बताओ नया रेशियो क्या होगा, वन माइनस वन थर्ड, बाकी बचा टू थर्ड। इसको ए और बी क्या कर लेंगे अपने, ओके इस टू थर्ड को थ्री बाय फाइव और टू बाय फाइव में ले लेंगे, कितना, सिक्स बाय फिफ्टीन और फोर बाय फिफ्टीन। और सी का कितना है, one third, that is five by, तो सिक्स फोर और फाइव हो गया। ओके, तो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट मैंने एकदम करेक्ट लिया है, एक लाख पचास हजार। हाँ जी, अब क्या करना, एडजस्टमेंट करना ना रिवैल्यूएशन प्रॉफिट का, तो कैसे करेंगे, मान लीजिए रिवैल्यूएशन प्रॉफिट ऐसे हुआ होगा कि कोई अपना लैंड एंड बिल्डिंग था जो बढ़ गया, कितने से? तीन लाख से। कोई फर्नीचर था जो कम हो गया, कितने से? पचास हजार से। ओके, हाँ। कोई लाइबिलिटी थी, अच्छा, कम हो गई, कितने से? एक लाख बीस हजार से। हाँ, लाइबिलिटी का नाम क्या रखें? हाँ, मान लीजिए आपको एक प्रोविजन बनाना है, प्रोविजन फॉर, हाँ, डाउटफुल डेट, कितने से? बीस हजार से। ओके, अब देखो कितने का फायदा हुआ, नेट देखना फायदा कितने का हुआ। एक एसेट बढ़ गई तीन लाख, एक एसेट कम हो गई पचास।
मेरा टोटल फोर्टी।
अब, अब क्योंकि मैंने एक लाख कर दिया, लैंड एंड बिल्डिंग एक लाख से बढ़ा, फर्नीचर पचास से कम हो गया, पचास का फायदा, लाइबिलिटी कम हो गई एक बीस से, अब सही है डेढ़ लाख। ओके, अब सही है। हाँ सर, इससे जो लैंड बिल्डिंग बढ़ा है वो फायदा है, फर्नीचर कम हुआ ये नुकसान है, लाइबिलिटी कम हो गई ये फायदा है, और एक लाइबिलिटी बढ़ गई ये नुकसान है। तो दो बीस का तो फायदा और सत्तर का नुकसान, डेढ़ लाख का नेट फायदा। चलिए अब इसको कैसे करोगे तुम लोग? एंट्री करनी है? हाँ, एंट्री नहीं, अकाउंट बनाएंगे डायरेक्ट। अब पहला मेथड तो क्या होता है, मेथड वन तो क्या है, रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो उसमें तो कैसे होता है रिवैल्यूएशन अकाउंट? हाँ जी, क्या क्या होएगा? बाय लैंड एंड बिल्डिंग एक लाख से बढ़ गया, टू फर्नीचर पचास हजार, नुकसान हो गया पचास हजार से एसेट की वैल्यू कम हो गई, लाइबिलिटी का नाम लिखा नहीं है, टू लाइबिलिटी एक लाख बीस हजार से कम हो गई, और बाय सॉरी कम हो गई ना डम्बू, हाँ कम हो गई तो इस तरफ लिखा जाएगा, फायदा है ना, लाइबिलिटी कम हो गई तो फायदा है, इस तरफ लिखा जाएगा। अच्छा प्रोविजन बढ़ गया तो to provision for doubtful debt, कितने का नेट फायदा? एक लाख पचास हजार का, उसे क्या किया जाएगा? ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट जाएगा, ए और बी थ्री इज टू कितना कितना नब्बे और साठ। ओके।
डेढ़ लाख को अपन ने क्या किया, ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट दिया। ओके प्रदीप, सलोनी, हाँ आदित्य, ठीक है। ये कैसी एंट्री थी सलोनी? हम्म, वो बाद में होगी ना। चलिए, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट मेथड वन, इसमें कोई दिक्कत? ये सारी एंट्रीज होंगी और इसकी वजह से अब लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक लाख से बढ़ावा शो करोगे। फर्नीचर की वैल्यू अब पचास हजार से कम शो करोगे, और जो लाइबिलिटी कम हो गई एक बीस से, उसको एक बीस से कम शो करोगे, प्रोविजन बीस हजार से बढ़ा दोगे। क्लियर है? मतलब सबका इफेक्ट आपको देना है, बैलेंस शीट में देना है। ओके, अब अगर आप मेथड टू फॉलो करते हैं, हाँ, कि मतलब हम क्या करना चाहते हैं, एसेट्स और लाइबिलिटीज को शो नहीं करना चाहते, वैल्यू चेंज वैल्यू को, एसेट और लाइबिलिटी की चेंज वैल्यू को शो नहीं करना चाहते, तो अब आप कौन सा अकाउंट बनाएंगे? मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे। ये कैसे बनेगा? सेम ही बनेगा। हाँ जी, इस तरफ बाय लैंड एंड बिल्डिंग एक लाख से एसेट की वैल्यू बढ़ गई, लाइबिलिटी कम हो गई, ये भी फायदा एक लाख बीस हजार। अच्छा, फर्नीचर का वैल्यू कम हो गया, नुकसान इस तरफ पचास हजार, और एक प्रोविजन बढ़ गया, नुकसान लाइबिलिटी बढ़ गया बीस हजार। नेट फायदा के लिए आप लिखेंगे प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन, क्योंकि ये वाला पार्ट आपने सिर्फ प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करने के लिए बनाया था, एक लाख पचास हजार। ये वाला पार्ट डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट नहीं माना जाएगा। इसके रिगार्डिंग कोई लैंड एंड बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ाना नहीं है, कोई लाइबिलिटी कम नहीं करना है, कोई फर्नीचर का वैल्यू कम नहीं करना है, कोई प्रोविजन बढ़ाना नहीं है। सिर्फ और सिर्फ हमने क्या किया है, प्रॉफिट का कैलकुलेशन किया, और अब इस प्रॉफिट का एडजस्टमेंट कैपिटल अकाउंट के थ्रू करना है ओनली। एसेट्स और लाइबिलिटीज की वैल्यू में इफेक्ट नहीं डालना है। यही वाला सेकंड मेथड है ना। ओके, अब क्या करेंगे, इस प्रॉफिट को क्या किया जाएगा, इस प्रॉफिट को पहले ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट दिया जाएगा। To A's capital to B's capital, कितना, नब्बे और साठ। फिर इसको क्या करना, न्यू पार्टनर्स में न्यू रेशियो में बांट देना, ठीक है ना।
बाय एस बी और सी। हाँ जी, न्यू पार्टनर्स में न्यू रेशियो में। हम्म, न्यू रेशियो कितना था सर? Six four five, six four and five. तो कितना कितना हुआ? साठ, चालीस और पचास। ओके, टोटल कितना? डेढ़ लाख। तो मतलब अपने को सिर्फ दो ही एंट्री पास करना, अपने को सिर्फ दो ही एंट्री पास करना है इसके रिगार्डिंग। कौन कौन सा हुआ? एक तो हुआ मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट, अगर कभी एंट्री पूछ ले तो, to A's capital to B's capital, to A's capital to B's capital. ये जो सेकंड पार्ट है ना रिवैल्यूएशन अकाउंट का, केवल उसी के रिगार्डिंग एंट्रीज पास होता है, केवल वही डबल एंट्री सिस्टम का पार्ट है। तो अपन ने पहले तो क्या किया, प्रॉफिट को पुराने पार्टनर्स में पुराने रेशियो में बांट दिया, लेकिन क्योंकि अपन एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू में चेंज नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना, तो क्या होगा, हम इसे वापस एक बार ए बी और सी में वापस रिवर्स करना होगा, वरना ऐसे तो क्या होगी, लायबिलिटीज की वैल्यू बढ़ गई ना, कैपिटल की वैल्यू बढ़ गई, बैलेंस शीट तो मिसमैच हो जाएगी। इसका इफेक्ट हमने एसेट और लायबिलिटीज में तो दिया ही नहीं, आप कैपिटल बढ़ा रहे हो, ऐसा कैसे पॉसिबल है, ठीक है ना। तो कैपिटल ऐसे बढ़ावा शो नहीं करना, तो वापस आपको कैपिटल में एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, कैपिटल कम करना पड़ेगा। कितने कितने से? साठ, चालीस, पचास। और मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन जो डेबिट हुआ था उसको भी तो क्रेडिट करोगे, वो अकाउंट भी तो क्लोज होगा। Okay, to memorandum revaluation account कितना, जिसको अभी तक नहीं समझ में आया शायद अब समझ में आ जाए। इन दोनों एंट्री के लिए हम एक नेट एंट्री पास कर सकते थे। क्या नया पार्टनर आ रहा है ना, नया पार्टनर आ रहा है, उसको क्या होगा, अब अपन एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू में चेंज नहीं कर रहे हैं, तो हाँ, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक बात बताओ, आज अगर मैं कोई एसेट है, इसकी वैल्यू दस हज़ार है और बुक में, और एक्चुअल वैल्यू कितनी है, मान लीजिए इसकी पचास हज़ार है। अब मैं एसेट की वैल्यू में चेंज नहीं करना चाहता, अभी भी इसको दस हज़ार पे ही शो करना चाहता हूँ, और नए पार्टनर को कह दूँ तू तो आ जा यार, एसेट लाइबिलिटी वैल्यू में चेंज नहीं करेंगे। हम क्या कर रहे हैं, बस पुराना, हाँ ये क्या कर रहे हैं, रिवैल्यूएशन प्रॉफिट को कैलकुलेट कर रहे हैं, दस का हो गया चालीस, और चालीस को ये लोग क्या कर रहे हैं, मान लीजिए बीस बीस में बांट लिए। पहली बात तो ये कि अगर ये बांटेंगे तो इसका इफेक्ट जाएगा, तो लाइबिलिटी साइड में गया तो एसेट साइड में भी तो इफेक्ट आना चाहिए ना, तो क्या किया जाएगा इसका मतलब अगर ये एसेट्स में इफेक्ट नहीं देंगे, सिर्फ कैपिटल में इफेक्ट दे देंगे तो अपना बैलेंस शीट मैच नहीं होगा। अच्छा, अब ये कहें कि भैया चल ठीक है तू तो आ जा, रहने दे, अपने को कोई इफेक्ट इफेक्ट नहीं देना, चालीस हज़ार का प्रॉफिट है बस ठीक है, तो वो भी पॉसिबल नहीं है। तो अपने को क्या करना पड़ेगा, सी का कैपिटल कम करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा इसके रिगार्डिंग? अगर आप हाँ ए और बी की वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं प्रॉफिट के रिगार्डिंग, तो सी के रिगार्डिंग कम करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? तो ये सारा एडजस्टमेंट करने के लिए अपने को क्या करना पड़ रहा है, हाँ देखो सुनो, नेट एंट्री समझ लो बस, इसका नेट एंट्री क्या उससे शायद आपको समझ में आ जाए। हाँ जी, ए कितना क्रेडिट हुआ नब्बे से, और डेबिट कितने से हुआ साठ से। ओके, तो नेट क्रेडिट कितना बचा तीस हजार। अच्छा, और बी, बी क्रेडिट कितने से हुआ था, बी क्रेडिट हुआ था साठ से और डेबिट हुआ चालीस से, नेट क्रेडिट कितने से बीस से। और सी सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ है, डेबिट हुआ है कितने से, तीस कैपिटल अकाउंट डेबिट कितना पचास। अब ये एंट्री मैं डायरेक्ट भी पास कर सकता था, gaining to sacrificing, gaining to sacrificing. मैंने कहा था कुछ ना दिया हुआ हो, सिर्फ ऐसा लिखा हुआ हो कि नया पार्टनर इतने हिस्से के लिए आया है, तो उनका ओल्ड रेशियो ही क्या होता है, सेक्रीफाइस रेशियो होता है। होता है कि नहीं होता? ओके, नया पार्टनर कितने हिस्से के लिए आया, वन थर्ड के लिए आया, और आपका रिवैल्यूएशन प्रॉफिट कितना है, डेढ़ लाख रुपए। डेढ़ लाख का वन थर्ड कितना होता है, पचास हजार। पचास हजार से आप क्या कर देंगे, सी की कैपिटल को डेबिट कर देंगे। रीजन, आज अगर मान लो सी के आते ही अपन फिर क्या कर रहे हैं, अपनी फर्म बंद करके जा रहे हैं, आज अपन अपनी फर्म बंद करके जा रहे हैं, सुनना, तो क्या ये जो एसेट है या जो रिवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट है, मान लीजिए एसेट डेढ़ लाख से बड़ी थी ना, एसेट्स और लाइबिलिटीज में नेट वैल्यूएशन कितना था, डेढ़ लाख। आज अगर मैं बंद करके चला जाऊं तो सी को क्या उसमें से कुछ हिस्सा मिलेगा, कितना हिस्सा मिलेगा सी को?
रिवेल करोगे कि नहीं करोगे? आज अगर पार्टनरशिप फर्म बंद कर दोगे तो वापस फिर तो एसेट को रिवेल करोगे कि नहीं करोगे? तो वो जो डेढ़ लाख बढ़ी हुई है उसमें सी को हिस्सा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? फिर सी का क्रेडिट होगा कि नहीं होगा? तो इसलिए हमने कहा सी तेरे को क्यों मिले वो हिस्सा? इसलिए जब वो आता है ना तो हम उसकी कैपिटल क्या कर देते हैं, डेबिट कर देते हैं। फिर बाद में जब अगेन रिवैल्यूएशन होगा तो प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, फिर उसके बाद वापस क्रेडिट हो जाएगा। वापस बता देता हूँ, सुनना एक सेकेंड, सुनना पहले इसको तो कंप्लीट कर लूँ। हाँ बोलो, चलो तुम बोलो।
प्रॉफिट तो दोनों।
सिर्फ सेक्रीफाइस वाले को ही मिलेगा। नहीं, नेट एंट्री अगर आपको पास करनी है ना तो सिर्फ सेक्रीफाइस वाले को ही मिलेगा। एक्चुअली देखो आज आपने क्या किया, सीज कैपिटल डेबिट कर दिया ना पचास हजार से, आपको बुरा लग रहा है कि यार सी को क्यों डेबिट किया है ना, तो ए और बी को भी पूरा क्रेडिट थोड़ी ना किया है, नहीं किया ना आज। हाँ मान लो इसके बाद पूरा क्वेश्चन होता है ना तो समझ में आ जाता, आगे वाले क्वेश्चन में आ जाएगा। एक्चुअली ये पूरा नहीं है ये। हाँ अब सुनिए, आज आपने सी की कैपिटल को क्या कर दिया है, सुन लो एक बार। सी की कैपिटल आपने क्या कर दिया, पचास हजार से कम कर दिया, और एसेट्स अभी भी आपने ओल्ड वैल्यू पे ही शो कर रखी है, राइट, चेंज नहीं किया ना। आगे जाके कभी भी रिवैल्यूएशन करते हो तो एसेट की वैल्यू बढ़ेगी ना, कितने से बढ़ जाएगी प्रॉफिट, डेढ़ लाख से। मान लीजिए एसेट की वैल्यू कितने से बढ़ गई, डेढ़ लाख से। अभी जो था वो नेट इफेक्ट मैंने डेढ़ लाख दे दिया। अब डेढ़ लाख से बढ़ेगा तो सी कितने का हिस्सेदार है, वन थर्ड का हिस्सेदार है कि नहीं है? तो क्या पचास हजार से उसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा। ये फ्यूचर में उसको पचास हजार से मिलेगा, इसीलिए हम आज उसको क्या कर रहे हैं, पहले पचास हजार लेस कर रहे हैं, क्योंकि ये जो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट है डेढ़ लाख, उसमें सी का कोई हिस्सा नहीं है। ये रिवैल्यूएशन प्रॉफिट में हिस्सा सिर्फ और सिर्फ किसका है, ए और बी का है, इसलिए हम सी को नहीं देंगे। तो अब अगर मुझे एडजस्टमेंट करना है कि भैया मेरे को एसेट को वैल्यू ओल्ड वैल्यू पे ही शो करना है, तो मुझे सी की कैपिटल को क्या करना पड़ेगा, उसके हिस्से के लिए डेबिट करना पड़ेगा, ताकि कभी इन फ्यूचर वापस मान लो कल ही कह दें हम तो एक नया पार्टनर और लेके आते हैं, एक नया पार्टनर और लेके आते हैं, तो रिवैल्यूएशन प्रॉफिट अगेन डिसाइड होगा। वो प्रॉफिट किस में डिस्ट्रीब्यूट होगा, ए में भी डिस्ट्रीब्यूट होगा, बी में भी होगा और सी में भी होगा, तो उसमें हिस्सा सी को मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा। लेकिन ये क्या पचास हजार के लिए सी हकदार था क्या? नहीं था, ये तो इसके भी आने से पहले के प्रॉफिट थे ना, इसलिए पहले सी को क्या कर दिया जाता है, डेबिट कर दिया जाता है, बाद में रिवैल्यूएशन प्रॉफिट होगा तो क्या हो जाएगा, क्रेडिट होके सेट ऑफ। क्लियर है ये वाली चीज? तो इसलिए उसको सी को कुछ नहीं मिला, तो ये नेट एडजस्टमेंट है और कुछ नहीं। तो अपन क्या करते हैं, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग करते हैं, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। ओके, तो C is capital account debit to A is capital और टू बी इज कैपिटल. हाँ वाह, चलो ठीक है। हाँ ये फ्यूचर का सोच के पहले ही डेबिट कर दिया था कि भैया बाद में अगर जब हम रिवील करेंगे एसेट और लायबिलिटी की वैल्यू में चेंज करेंगे तो सी को हिस्सा मिलेगा, तो इसलिए पहले उसको क्या कर दो, डेबिट कर दो।
ओके सर, जरूरी तो नहीं कि फ्यूचर में एसेट की वैल्यू डेढ़ लाख से बढ़े, हाँ वो जरूरी नहीं, लेकिन अब अभी हम क्या मान के चलते हैं, एज्यूम करके चलते हैं कि सारे सर्कमस्टेंसेस सेम रहे, नहीं होगी तो वो उसके अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। ठीक है, चलिए वो तो बाद की बात है, क्योंकि वो उसके आने के बाद का प्रॉफिट लॉस है तो उसके अकॉर्डिंग अपने आप एडजस्ट हो जाएगा बाद में। अभी समझ में आएगा मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन, नेट फर्क इतना, बस इतना से दिमाग में रखना है अपने को। भैया रिवैल्यूएशन अकाउंट तो नॉर्मल बन गया, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन में फर्स्ट पार्ट तो रिवैल्यूएशन के जैसा ही है, बट प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करना। उसके सेकंड पार्ट में हम क्या कर देंगे, प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में, और देन एक रिवर्स एंट्री पास कर देंगे न्यू पार्टनर्स में न्यू रेशियो में। और अगर आप इसका एक नेट एंट्री करना चाहें तो क्या होगा, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। एक ही याद रखना, जब कभी भी नेट एंट्री करने की बारी आए ना तो गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग, चाहे एडमिशन हो, चाहे रिटायरमेंट हो, चाहे डेथ हो, एक ही एंट्री याद रखनी है, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। बस। ऑलरेडी जो पार्टनर है उसमें भी कोई सेक्रीफाइस भी कर सकता है, कोई गेन भी कर सकता है, इसलिए अपने को सिर्फ एक ही एंट्री याद रखनी है, क्या, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। कभी भी अगर कैपिटल अकाउंट के थ्रू एडजस्टमेंट हो, आपको बोले कि भैया सिर्फ और सिर्फ कैसे करना है, कैपिटल अकाउंट के थ्रू एडजस्टमेंट करना है, तो आप सिर्फ और सिर्फ क्या करेंगे, गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग। वो मैं लिखवा दूंगा आपको लास्ट में, अपने नोट्स में अपन लिख लेंगे। चलिए, क्योंकि सिर्फ रिवैल्यूएशन का नहीं, कभी-कभी ऐसा भी होता है रिजर्व्स आप एज इट इज शो करना चाहते हैं और आप उसका इफेक्ट ओल्ड पार्टनर्स को भी देना चाहते हैं, तो फिर गेनिंग टू अगेन सेक्रीफाइसिंग होगा। जब कभी भी सिर्फ कैपिटल अकाउंट के थ्रू एडजस्टमेंट होगा ना, तो गेनिंग टू सेक्रीफाइसिंग ही होगा। सर डेढ़ लाख के रिवैल्यूएशन प्रॉफिट में ओनली पचास हज़ार है, क्लेम कर पाए ओल्ड पार्टनर। हाँ आदित्य, क्योंकि जब बाद में होगा ना एक्चुअल में प्रॉफिट तो उन्हें मिल जाएगा उतना वापस, उन्हें और मिल जाएगा, तो अभी नहीं बाद में और मिल जाएगा, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। अच्छा एक बात बताओ, बाद में जब रिवैल्यूएशन प्रॉफिट होगा डेढ़ लाख के अंदर, तो उसमें ए और बी को कितना हिस्सा मिलेगा? ए को मिलेगा साठ और बी को मिलेगा कितना, चालीस। न्यू रेशियो में ना, बाद में तो उनका ओल्ड रेशियो हो जाएगा, साठ और चालीस मिलेगा ना ए और बी को। और अभी आप ऑलरेडी तीस, आ, क्या नाम चंचल देख लो, अभी ऑलरेडी तीस और बीस दे चुके हो, बाद में कितना मिल जाएगा और साठ और चालीस मिल जाएगा। तो ए को अभी आपने कितना दिया तीस, और बाद में दोगे साठ, नब्बे हो गया ना दिस वन। अगर आप रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते हो तो पूरा नब्बे हजार अभी दे रहे हो, एसेट और लाइबिलिटी की वैल्यू में चेंज कर रहे हो तो पूरा नब्बे हजार अभी दे रहे हो। और अगर आप रिवैल्यूएशन अकाउंट नहीं बनाते, एसेट लाइबिलिटी की वैल्यू में चेंज नहीं करते, तो अभी तो ए कितने से हो रहा है, तीस से, बाद में जब कभी रिवेल करोगे तो कितने से और हो जाएगा, साठ से, हो गया ना नब्बे। बस क्लियर है आदित्य? तो हो जाएगा, किसी को कोई नुकसान नहीं होने वाला इसमें।
हाँ, सी को पहले डेबिट किया जा रहा है, क्यों? क्योंकि हमको पता है कि इन फ्यूचर जब हम रिवेल करेंगे तो वो भी प्रॉफिट में हिस्सा रखेगा, उसको भी मिलेगा, उसकी कैपिटल क्रेडिट होगी, तो पहले ही क्या कर दो, उसको डेबिट कर दो। समझ गए? ठीक है जी। हाँ, सब में किसी के अंदर भी अगर आप नेट इफेक्ट देना चाहते हो तो गेनिंग टू सैक्रिफाइसिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं, example. The following is the balance sheet of Ashish and Manish. Ashish भैया मैनेजमेंट का पार्ट है, हाँ अच्छा मनीष उसका दोस्त है। <laughs> हाँ देखो, the following is the balance sheet of क्या, Ashish and Manish who are sharing profit in the ratio of 2/3 और 1/3। हाँ, 31 मार्च को cash, debtors, stock, plant machinery, building, creditors, capital, Ashish और मनीष। 1 अप्रैल को उन्होंने क्या किया, एडमिट किया, किसको, चंदा को। हाँ, agree to admit Chanda into partnership, Chandu नहीं चंदा। हाँ जी, चलिए okay. Chanda was to be given, Chanda को क्या दिया जा रहा है, 1/3। हाँ चंदा है तू मेरा सूरज है तू। हाँ चंदा को क्या दिया जा रहा है, 1/3 शेयर दिया जा रहा है प्रॉफिट के अंदर, और वो कितनी कैपिटल लेकर आएगी, 15,000, और 6,000 रुपए का गुडविल में हिस्सा। ओके ठीक है जी, सब गाना गाने लगे, चंदा है तू मेरा सूरज है तू। देखो, value of stock and plant machinery were to be reduced by 10%, asset की वैल्यू कम हो गई है, प्रोविजन बनाना है, लायबिलिटी की वैल्यू बढ़ गई है, बिल्डिंग एप्रिशिएट हो गई है, बढ़ गई है, इन्वेस्टमेंट 1400 रुपए के जो बैलेंस शीट में मेंशन ही नहीं है उनको बुक्स में लेकर आना है, अनरिकॉर्डेड एसेट को बुक्स में लेकर आना है, एसेट की वैल्यू बढ़ गई है। और पुराने पार्टनर्स क्या कर रहे हैं, गुडविल को क्या कर रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं। ओके, विड्रॉ कर रहे हैं अपना जितना भी हिस्सा है। Prepare revaluation account, capital account और opening balance sheet of the new firm. चालू हो जाओ, बनाए। पहले तो हम देखते हैं टू इज टू वन और नया आ रहा है 1/3 के लिए, तो न्यू रेशियो क्या होगा, वही जो अभी देखा था 645। ठीक है, खैर अभी न्यू रेशियो की जरूरत नहीं है। बनाइए रिवैल्यूएशन अकाउंट, रीवैल्यूएशन अकाउंट सब लिख के दे रखा है मैंने।
इसमें कैपिटल अकाउंट में कैश प्रीमियम तो गुडविल तो गुडविल वाला भी लिख क्योंकि वो गुडविल से
नहीं
वो एंट्री से लगा कैश टू कैपिटल टू गुडविल।
बताते हैं। बाय गुडविल की जगह अपन आ, बताता हूँ क्यों लिखा है, रीजन बताता हूँ। हाँ देखो, सबसे पहले तो बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ा, सबसे पहले तो बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ा ट्वेंटी परसेंट से, तो बिल्डिंग था हाँ जी पचास हज़ार, पचास हज़ार का बीस परसेंट होता है दस हज़ार, तो फायदा होने पर क्रेडिट साइड में लिख देंगे। ओके, पचास हज़ार का बीस परसेंट, ओके। चौदह सौ की इन्वेस्टमेंट, ओके, जो पहले बुक्स में नहीं थी, अब आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो एसेट की वैल्यू बढ़ गई, तो बाय इन्वेस्टमेंट कितना चौदह सौ। फिर उसके बाद स्टॉक की वैल्यू कम हो गई ना, हाँ जी, स्टॉक की वैल्यू कम हो गई टेन परसेंट से, और प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू भी कम हो गई दस परसेंट से, तो स्टॉक था बीस हजार का और प्लांट मशीनरी था पैंतीस का, बीस और पैंतीस का दस परसेंट, स्टॉक कितना था बीस हजार ना, ओके, तो बीस हजार का दस परसेंट दो हजार, प्लांट मशीनरी कितनी थर्टी फाइव थाउजेंड, उसका दस परसेंट कम हो गया तो थर्टी फाइव हंड्रेड, ओके। और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट क्या करना है आपको, क्रिएट करना है, हाँ जी पाँच परसेंट से। डेटर्स है नौ हजार सात सौ के, नौ हजार सात सौ का पाँच परसेंट फोर एटी फाइव, ओके जी। कितना प्रॉफिट आ गया फाइव फोर वन फाइव प्रॉफिट आ गया। इसे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बांट दीजिए, three six one zero one eight zero five, okay. Three two four nine Saloni, सब बच्चे तो थ्री सिक्स वन जीरो बता रहे हैं, फिर सलोनी हाँ अलग अलग बता रही है। रिवोल्यूशन प्रॉफिट है five four one five, five four one five को थ्री इज टू टू के रेशियो में ना, अच्छा टू इज टू वन है, ओके हाँ अच्छा उस टाइम मैंने थ्री इज टू टू बता दिया था, टू इज टू वन है, ठीक है हाँ टू इज टू वन, हाँ वो न्यू रेशियो भी चेंज होगा फिर ऑब्वियसली, अगर जरूरत पड़ेगी तो निकालेंगे, वरना जरूरत नहीं पड़ेगी।
हाँ जी, टू थ्री ले लिया, ओके। हाँ जी, बढ़े आगे देखते हैं, जरूरत नहीं पड़ेगी ना, पड़ेगी क्या? मेमोरेंडम रिवलेशन तो बना ही नहीं रहे हैं, तो रिवलेशन प्रॉफिट लॉस का तो ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बढ़ जाएगा। अच्छा, जो गुडविल का पैसा लेके आया है वो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बढ़ जाएगा, और सेक्रीफाइसिंग निकालने की जरूरत नहीं है, कुछ बोला नहीं है, नया पार्टनरशिप वन थर्ड के लिए आ रहा है तो ओल्ड रेशियो ही क्या हो जाएगा, सेक्रीफाइस रेशियो हो जाएगा टू इज टू वन। अब क्या क्या एंट्री होगी कैपिटल अकाउंट में? सबसे पहले तो ओपनिंग बैलेंसेस लिख दीजिए, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन आशीष और मनीष का तीस और बीस, तीस हजार और बीस हजार, by balance brought down. Credit side debit side भी अगर आप लिखें तो ये क्रेडिट, ये डेबिट, ये क्रेडिट और ये डेबिट। हाँ जी, ओपनिंग बैलेंस के बाद क्या लिखा जाएगा सर? अब नया पार्टनर आ रहा है ना, उससे पहले पहले अपन अपना रिवलेशन का प्रॉफिट तो बांट लें भाई। अब तक जो सामान है, कोई मेहमान आता है तो अपन अपने अपने बच्चा क्या करता है, खिलौने छुपा लेता है ना। हाँ, तो वैसे ही अपन अपना प्रॉफिट क्या कर लो, बांट लो सबसे पहले तो। तो रिवलेशन का जो प्रॉफिट हुआ है उसे आशीष और मनीष में दे दीजिए बाय रिवलेशन थ्री सिक्स वन जीरो और वन एट जीरो फाइव। इससे आशीष और मनीष की कैपिटल बढ़ रही है। फिर अब हाँ, और कोई रिजर्व वगैरह है क्या बैलेंस शीट में देख लो, नहीं है। नहीं होता, अगर होता ना तो उसे भी हम ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर देते, भले ही क्वेश्चन वाला बोले चाहे ना बोले। ओके, रिजर्व्स थे नहीं। अब नया पार्टनर अपनी कैपिटल ला रहा है, कितनी? पंद्रह हजार। तो कैश अकाउंट डेबिट टू चंदाज कैपिटल, तो बाय कैश, बाय कैश चंदा की कैपिटल में कितना? पंद्रह हजार। <laughs> हाँ सुनो, जब चंदा आएगी कैपिटल और गुडविल में हिस्सा लाएगी तो एंट्री क्या होगी? Cash account debit to Chanda's capital account, कितना? पंद्रह हजार ना, और गुडविल में कितना हिस्सा लेके आई? टू गुडविल कितना? छह हजार। टोटल इक्कीस लाई ना। ओके, लेकिन हम तो कैपिटल अकाउंट बना रहे हैं, तो इस एंट्री की पोस्टिंग सिर्फ कहाँ जाएगी? चंदास कैपिटल अकाउंट में कितना जाएगा? पंद्रह हजार से चंदास कैपिटल क्या होगा? क्रेडिट होगा, और तो कैपिटल अकाउंट के अंदर आएगा नहीं। अच्छा, फिर इस गुडविल को क्या किया जाएगा?
ओल्ड पार्टनर्स में, हाँ जी, सेक्रीफाइस रेशियो में बांट दिया जाएगा। तो आशीष और मनीष टू इज टू वन, जो उनका ओल्ड रेशियो है वही उनका सेक्रीफाइस रेशियो हो जाएगा। हमको पता है कि अगर कुछ लिखा हुआ नहीं होता है, सिर्फ इतना सा लिखा हुआ कि नया पार्टनर इतने हिस्से के लिए आया, तो ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइस रेशियो हो जाता है। तो ये थ्री इज टू टू उन, सॉरी टू इज टू वन उनका क्या हो गया, सेक्रीफाइस रेशियो हो गया। एक सेकेंड, हाँ सेक्रीफाइस रेशियो हो गया। तो इसके लिए आप एंट्री क्या करेंगे, आशीष और मनीष के कैपिटल अकाउंट के अंदर क्रेडिट करेंगे कि नहीं करेंगे, बाय गुडविल। ओके, तो कर दीजिए बाय गुडविल, कितना, चार हजार और दो हजार, ये चार हजार आशीष के और दो हजार मनीष के। अब समझ में आया ये वाला? ओके, अब वो लोग क्या कर रहे थे, गुडविल का हिस्सा विड्रॉ भी कर रहे थे ना, विड्रॉ कर रहे थे, उसके लिए हम एंट्री क्या करते हैं, old partners capital account debit to bank या टू कैश। तो ये आशीष और मनीष विड्रॉ कर रहे हैं, तो चार हजार और दो हजार इन्होंने वापस विड्रॉ कर लिए, तो to cash. Ashish capital account debit, Manish capital account debit to cash. Pen कितने, तैंतीस छह सौ दस, इक्कीस आठ सौ पाँच और पंद्रह हजार। ये गुडविल विड्रॉ की है एंट्री। हाँ आदित्य, गुडविल विड्रॉ की एंट्री क्या बताई थी अपन ने, नोट्स में चल के देख सकते हो। This one for amount of goodwill, sorry, for amount of goodwill withdrawn by old partners, old partners capital account debit to cash या बैंक। तो Ashish capital account debit, Manish capital account debit to cash. Okay okay जी, अब बना देते हैं balance sheet. Cash in hand कितना था, बारह सौ। हाँ जी बारह सौ था ना, बारह सौ था। ओके, क्या कैश में कोई चेंज हुआ है सर? हाँ, कैश का मैं देख लेता हूँ। बारह सौ थे, पंद्रह हजार चंदा क्या लेकर आई है अपनी, कैपिटल के लेकर आई है, छह हजार गुडविल के लेकर आई थी, लेकिन वो गुडविल तो ओल्ड पार्टनर्स ने विड्रॉ कर लेना बिजनेस से, तो छह हजार वापस क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। बस कितना हुआ, सोलह हजार दो सौ। और तो कुछ कैश में कोई चेंज नहीं था। अच्छा, डेटर्स कितने के थे सर? डेटर्स थे नौ हजार सात सौ के, और उस पर आपने प्रोविजन बनाया फोर एटी फाइव का, तो नौ हजार सात सौ में से प्रोविजन four eighty five, nine two one five. Okay, स्टॉक, स्टॉक था बीस हजार का, बट आपने रिवेल किया, रिवेल करने पे दो हजार की वैल्यू कम हो गई, तो बीस माइनस दो अट्ठारह हजार। इन्वेस्टमेंट नए रिकॉर्ड हो गए थे चौदह सौ के। प्लांट एंड मशीनरी की वैल्यू भी कम हो गई थी, प्लांट एंड मशीनरी थी पैंतीस हजार और ये कम हो गई है पैंतीस सौ से इकतीस पाँच सौ, ठीक है जी। और बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ गई थी ना, पचास थी, दस परसेंट, दस हजार से बढ़ गई थी, तो साठ हजार। ओके सलोनी, हाँ जी। क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स सिक्सटी फाइव नाइन हंड्रेड, कोई चेंज था क्या क्रेडिटर्स में? ओके, ये सेम रह जाएगा सिक्सटी फाइव नाइन हंड्रेड। और कैपिटल अकाउंट का जो लास्ट बैलेंस है उससे यहाँ पे उनकी कैपिटल लिख दीजिए। दोनों साइड का टोटल चेक कर लेना एक बार। मैंने कहा दोनों साइड का टोटल चेक कर लेना डम्बो। अच्छा सतहत्तर लिख दिया, इतना सत्तर सत्तर बोला ना सबने तो सतहत्तर हो गया। हाँ ठीक है, हाँ एक सत बोलता है दूसरा और सत बोल देता है तो हो गया ना सतहत्तर। <laughs> चलिए सत्तर हजार चार सौ पंद्रह, ओके सेम आएगा। अच्छा ठीक है सलोनी, गुड, समझ में आया क्या? ओके, ये तो बहुत ईजीएस्ट क्वेश्चन मैंने लिया है ना, बट हाँ प्रैक्टिस हो रही है कि रिवैल्यूएशन और टफ क्वेश्चन के लिए अपने मॉडल बहुत है, ठीक है ना। टफ क्वेश्चन इच्छा तो बिल्कुल नहीं है। हाँ आप मेरा देख लिया करो, ठीक है सलोनी। हाँ चलिए बढ़े आगे, हो गया टाइम। हम्म ओके कोई ना। हम्म तुम लोग टैक्स ही टैक्स पढ़ते हो, मैं क्या करूं।
टैक्स
कल ये टॉपिक पढ़ेंगे, accounting treatment of reserves and profit और losses. Okay, thank you, take care and bye.